सूर्य से ऊर्जा हर पल हर समय, ऊर्जा जीवन का आधार है और इस आधुनिक दुनिया में इसके बिना रहने के बारे में तो छोड़ दीजिए, इसके बिना हमारा वजूद ही खतरे में आ जाएगा। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। YouTube पे आपने बहुत सारे three kilowatt solar panel system का वीडियोस देखा, क्या ये रिलेवेंट रहा? क्योंकि अप्रैल 2022 के बाद से काफ़ी सारे बदलाव आ गए हैं, इसके प्राइस में बदलाव आ गया और देख रहे हैं मार्केट लेवल पे इतने सारे फ्लक्चुएशन के वजह से इसका रेट में बहुत ही ज़्यादा फ्लक्चुएशन आ गया। तो आज के इस पूरे वीडियो में मैं आपको 2022 अप्रैल 2022 के बाद solar panel system में क्या चेंजेज आए हैं और ख़ास करके 3 किलोवाट के solar panel system में इस बदलाव का क्या असर हुआ है और उसका क्या प्राइस होने वाला है, ये पूरे डिटेल में मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। अब आप पूछेंगे कि 3 किलोवाट का सोलर पैनल में क्या ही चल जाएगा, तो 3 किलोवाट के सोलर पैनल में आपको मैं बता दूं कि आपके घर में यदि एक AC है, 3-4 फैन है और 8 से 10 लाइट है तो वो आराम से चल जाएगा। और ये जब आराम से चल जाएगा तो आप देखेंगे कि वन बी एच के में, यानी आपका घर यदि वन बी एच के का है और उसके हिसाब से आपने solar panel system three kilowatt का लगा लिया तो उसमें आपकी पूरी रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाएगी। तो अब चलते हैं कि इसके प्राइस क्या रहेंगे और ये 3 किलोवाट का solar panel system आता है।
क्या क्या में?
जैसा कि आपको पता है solar panel system है, तो सोलर पैनल में सोलर पैनल जो है बहुत ही अहम है। इसके साथ साथ आपको आ जाता है माउंटिंग स्ट्रक्चर, इन्वर्टर। आप ऑफ ग्रिड solar system लगाते हैं तो उसके लिए बैटरी चाहिए। ऑन ग्रिड में आपको पता है कि ऑन ग्रिड में डायरेक्टली ग्रिड से कनेक्टेड होता है और उसमें बैटरी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। लेकिन आपको दोनों का ही इंफॉर्मेशन इस पूरे वीडियो में मिल जाएगा। साथ ही आपको बैलेंस ऑफ सिस्टम में क्या होता है, बैलेंस ऑफ सिस्टम में आ जाता है इसके साथ जो लगती है केबल्स और सारे accessories like MCB, earthing, LA, lighting arrester, तो ये सारी चीज़ें आपको इंक्लूड हो जाता है बैलेंस ऑफ सिस्टम में। तो अब चलते हैं कि इसका क्या प्राइस होने वाला है। तो लगभग आप सोलर पैनल में दो तरह के टेक्नोलॉजी अभी चल रहा है और यदि आप ओल्ड पुराने वाले टेक्नोलॉजी में जाते हैं तो वो पॉलीक्रिस्टलाइन का सोलर पैनल होता है, वो काफ़ी लो एफिशिएंसी का होता है। और उसमें आपको मैं बता दूं कि उसमें जो आपको पर यूनिट पर डे का बात करूं तो 12 से 15 यूनिट आपको पर डे मिलेगा। वहीं पे आपको मैं बताऊं कि बायफेशियल सोलर पैनल के साथ जाते हैं, मोनो बायफेशियल सोलर पैनल के साथ जाएंगे तो ये लगभग 18 से 20 यूनिट आपको on an on an average per day के हिसाब से आपको मिल जाएगी।
तो ये एक बहुत बड़ा मेजर डिफरेंस है दोनों सोलर पैनल में। फेशियल सोलर पैनल आप जब लेंगे तो ये अभी के हिसाब से आपको थर्टी फाइव रुपीज़ पर वाट के हिसाब से मिल रही है, और थर्टी फाइव रुपीज़ पर वाट के हिसाब से जब मिल रही है तो आपको जो पूरा थ्री किलो वाट का खर्चा आएगा वो फाइव फोर्टी का छः पैनल लगेगा, सिक्स पैनल लगेंगे, और इसका जो टोटल कॉस्ट आने वाला है वो लगभग एक लाख तेरह हज़ार चार सौ रुपये आने वाले हैं। यानी एक लाख तेरह हज़ार चार सौ रुपये में आप सोलर मोनो का बायफेशियल सोलर पैनल लगा सकते हैं। साथ ही बात करें कि पॉली का 335 वाट का यदि पैनल लेंगे तो वो लगभग 9 पैनल लगेंगे और उसकी जो कॉस्ट आने वाली है वो लगभग नब्बे हज़ार के आसपास आने वाली है। और ये जो कॉस्ट है ये एक्सक्लूसिव है अभी के सिनारियो के हिसाब से। अब इसमें बात करते हैं कि इन्वर्टर का क्या कॉस्ट आएगा। तो इन्वर्टर का जो कॉस्ट आने वाला है, या आप ऑन ग्रिड ले या पीसीयू जो ऑफ ग्रिड में यूज होता है, उस दोनों को का जो प्राइस है वो पच्चीस हज़ार से लेके तीस हज़ार के बीच आने वाला है। इसी के बीच आपको आएगा, इससे ज़्यादा नहीं आएगा। अब बात करते हैं कि माउंटिंग स्ट्रक्चर, क्योंकि सोलर पैनल जब आपने लिया तो आपको इसको फिक्स करने के लिए स्ट्रक्चर भी चाहिए होता है, जो जीआई में ले सकते हैं या एमएस में ले सकते हैं। तो दोनों का जो कॉस्ट आने वाला है वो लगभग पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के बीच आने वाला है। तो पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के बीच आप इसको इसके स्ट्रक्चर आ जाएगी। साथ ही बात करें कि बैलेंस ऑफ सिस्टम का जो कॉस्ट आने वाला है वो लगभग फाइव थाउजेंड के, और बैटरी की कॉस्ट जो आने वाली है आपको वो लगभग चालीस हज़ार के आसपास आने वाला है, यानी फोर्टी थाउजेंड का। इसमें मैं लेड एसिड बैटरी ले रहा हूँ क्योंकि लिथियम आयन बैटरी थोड़ी कॉस्टली होती है और अभी के सिनारियों के हिसाब से आपके बजट को बढ़ा सकती है। तो लेड एसिड का बैटरी भी बहुत अच्छा चलता है, पाँच साल आराम से चलती है, वारंटी भी मिलती है पाँच साल की आपको, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो लेड एसिड का बैटरी जो चल जाएगा वो लगभग आपको जो मिलता है वो लगभग चालीस हज़ार के आसपास में मिल जाएगा अभी के सिनारियों के हिसाब से। और जो total system off grid solar system की जो कॉस्ट आ जाएगी थ्री किलो वाट की, वो टोटल आ जाएगी दो लाख अठारह हज़ार चार सौ रुपये का। अब इसमें बात करते हैं कि ऑन ग्रिड का क्या कॉस्ट आएगा। ऑन ग्रिड का आपका कॉस्ट जो आने वाला है वो लगभग एक लाख अस्सी हज़ार आने वाला है। एक लाख अस्सी हज़ार में आपको on grid solar panel system three kilowatt का लग जाए। और ये जो कॉस्ट है ये एक्सक्लूसिव कॉस्ट है जो अप्रैल 2022 के बाद का है। तो आप इस 2022 में इस कॉस्ट के अलावा जब ले रहे हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखें। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो एक लाइक करें, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करें। इसी तरह का वीडियो देखते रहने के लिए, चैनल पे बार-बार आने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।